नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं Kosi Study यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में। दोस्तों, बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट को लेकर के सबसे बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। जो भी मैट्रिक के छात्र छात्राएं हैं जो रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, तो अब इंतजार की घड़ी समाप्त हो चुकी है, रिजल्ट आने की घंटी भी बज चुकी है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि अब आपका कॉपी का मूल्यांकन शुरू होने जा रही है और कब तक में आपका रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जरा इस वीडियो को लाइक कीजिए। हमारे नए साथी हैं तो हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ घंटी दबाइए और ऑल पर क्लिक कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जागरण न्यूज है। बिहार बोर्ड 10th रिजल्ट 2020 के संबंध में जानकारी दे रही है। क्या उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 15 अप्रैल से शुरू होगा? क्या परिणाम जो है अंतिम सप्ताह में जारी होंगे? तो जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता है कि 21 दिन का लॉकडाउन की अवधि 14 अप्रैल को पूरे देश में समाप्त होने जा रही है और वहीं दूसरी ओर बात करें तो लॉकडाउन की अवधि बढ़ाने की भी मांग की जा रही है। ऐसे में प्रश्न ये उठता है कि क्या बिहार बोर्ड 10वीं परीक्षा 2020 की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 15 अप्रैल से शुरू हो पाएगा? वहीं दूसरी तरफ बात करें तो बिहार राज्य के कोरोना वायरस की अन्य राज्यों की तुलना में बेहतर वर्तमान स्थिति देखने की उम्मीद की जा सकती है, क्योंकि अन्य राज्यों की अपेक्षा बहुत ही कम ऐसे केसेस आए हैं जो बिहार से रिलेटेड हैं। इसलिए 15 अप्रैल से 10वीं का जो उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन है वो शुरू किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों जैसे कि यूपी हो गया, हरियाणा हो गया, उड़ीसा हो गया, तो वहाँ पर जो है लॉकडाउन की तिथि बढ़ाई जा चुकी है, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा केसेस आए हैं। लेकिन बिहार में उसकी अपेक्षा बहुत ही कम केसेस आए हैं, इसलिए जो है आरंभ किया जा सकता है कॉपी का मूल्यांकन। लेकिन दोस्तों बिहार बोर्ड द्वारा इस संबंध में कोई भी अपडेट जारी नहीं किया गया है। लेकिन दोस्तों अगर आपका कॉपी का मूल्यांकन 15 अप्रैल से शुरू हो जाती है और चांसेस भी है शुरू होने का, तो आपका कम से कम 10 से 12 दिन में आपका रिजल्ट आ जाएगा। इस तरह से दोस्तों आपका जो है 27-28 अप्रैल तक में आपका रिजल्ट निश्चित रूप से आ जाएगा। अब देखना यह है कि बिहार बोर्ड इस पर क्या ट्वीट करते हैं, क्या आपका कॉपी का मूल्यांकन आरंभ करते हैं, तो निश्चित रूप से आपका 28-29 अप्रैल को रिजल्ट आ जाएगा और इस तरह से अप्रैल के अंतिम सप्ताह में ही आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों यदि आपको अपडेट रहना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ घंटी दबाने के बाद ऑल पर जरूर क्लिक कीजिएगा। दोस्तों आप इंडिया रिजल्ट पर भी विजिट कर सकते हैं और इस वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, जिससे कि आपको हमेशा पल पल की खबर मिलती रहे। दोस्तों इस तरह से जानकारी से अपडेट रहने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।